Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, ये है आज का fertilizer जो मैं अपने plants को दे रही हूँ। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा fertilizer है और फ्री में बनने वाला fertilizer है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है fertilizer देने के लिए या इसको भिगो के रखने के लिए, 24 से 48 घंटे का टाइम अगर आप नहीं दे सकते तो फिर आप इसको फटाफट बना करके 1-2 घंटे में तैयार करके अपने plants को दे सकते हैं। और किचन वेस्ट से ही मैंने तैयार किया है fertilizer और इस fertilizer से हमारे प्लांट बहुत ही अच्छे ग्रोथ करेंगे, Flowering होगी, fruiting होगी और पत्तियां भी एकदम से ग्रीन होंगी। तो ये fertilizer बनाकर अपने आप अपने प्लांट को दीजिए और सारे न्यूट्रिशंस इस इस fertilizer में है जो हमारे प्लांट की ज़रूरत होती है जिसको। तो ये देखिए, ये मैंने कैसे तैयार किया है, यही मैं आपके साथ शेयर करूंगी और आप इसको हर प्लांट में दे सकते हैं। आप इसको इंडोर आउटडोर सब प्लांट में दीजिए, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट हैं। और ये देखिए, मेरे सारे प्लांट इस टाइम Flowering पे हैं। तो ये देखिए, ये है आज के fertilizer फ्रेंड्स। ये मेरा जो वेस्ट निकला है इसको आप fertilizer के रूप में फटाफट बना करके अपने plants को दे सकते हैं। इसमें मैंने मटर के छिलके लिए हैं फ्रेंड्स। मटर के छिलके किचन में आजकल बहुत ही ज़्यादा निकलते हैं। मटर में फ्रेंड नाइट्रोजन, पोटेशियम, मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में होता है, तो इनको वेस्ट मत कीजिए। या तो आप डीकम्पोस्ट करके fertilizer तैयार खाद बना सकते हैं फ्रेंड्स, और नहीं तो फिर आप ऐसे liquid fertilizer भी बना करके दे सकते हैं। ये एकदम हमारे प्लांट पे एकदम से इंस्टेंट असर करता है और ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है। इसमें मैंने मूली के छिलके भी लिए हैं फ्रेंड्स। मूली के छिलकों में तो फ्रेंड 95% कैल्शियम होता है और विटामिन सी होता है, इसलिए मूली के आप पत्ते या छिलके कुछ भी ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट है पौधों पे इसका। और गाजर के छिलके में विटामिन्स होते हैं फ्रेंड्स। विटामिन ए तो प्रचुर मात्रा में है, इसमें मिनरल्स हैं, आयरन है, जिंक है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, हमारे प्लांट की ग्रोथ करेगा। और और इस फ्रेंड्स नाइट्रोजन है इसमें, और फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी मात्रा में हमारे प्लांट की ग्रोथ होगी। विटामिन्स हैं जो कि बहुत ही plants की रूट्स भी मजबूत होंगी। तो आलू के छिलके में भी फ्रेंड्स बहुत अच्छी मात्रा में पोटेशियम होता है और कैल्शियम, मैग्नीशियम। तो मतलब ये भी जो भी छिलके मैंने आज लिए हैं, आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं कुछ। तो कोई भी फल, फल या सब्जी का छिलका आपके पास है तो ये fertilizer के रूप में आप अपने प्लांट को दीजिए। खीरे के छिलके भी आपके किचन में निकलते होंगे फ्रेंड्स। खीरे का छिलका तो बहुत ही अच्छा fertilizer के रूप में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और खीरे में नाइट्रोजन, आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इन सब छिलकों में फ्रेंड्स बहुत अच्छी मात्रा में है, जो कि आप अपने प्लांट अपने plants को दे सकते हैं। क्योंकि ये सब चीज़ें हम खाते हैं तो हमारे प्लांट के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। तो इसमें मैंने और लिया है फ्रेंड्स केले और संतरे के छिलके भी लिए हैं। तो केले में भी बहुत अच्छी मात्रा में, केला तो फ्रेंड्स पोटेशियम का रिच सोर्स है और हमारे प्लांट पे फूल लाने में बहुत ही मदद करता है, फूल या फल।
आयरन आयरन भी है और कैल्शियम भी है। और संतरे में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम होता है। और संतरा या नींबू तो हमारे प्लांट की ग्रोथ के लिए हमारी मिट्टी को भी एसिडिक बनाता है और एसिडिक सॉइल में बहुत अच्छी Flowering होती है फ्रेंड्स, जिस क्योंकि Flowering प्लांट को ज़्यादातर एसिडिक सॉइल ही पसंद होती है, इसलिए नींबू के छिलके भी आप लीजिए या संतरे के छिलके ज़रूर। और इन सबको मैंने एक पतीले में डाल लिया है। और इसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ किचन में और किचन में इसको गैस पे रखना है। गैस पे सिर्फ आपको रख के इसको पाँच मिनट के लिए बॉईल करना है और ये fertilizer बनके तैयार हो जाएगा। मतलब झटपट बनने वाला fertilizer है। आप इसको भिगो करके रखने का अड़तालीस घंटे का झंझट ख़त्म। आप फटाफट ऐसे बना करके अपने प्लांट को दे सकते हैं। तो मैं इसको बॉईल करूँगी, पाँच मिनट से ज़्यादा बॉईल नहीं करना है और उसके बाद इसको ठंडा करना है अच्छी तरह से। आप एक दो घंटे के लिए आप इसको रख दीजिए, क्योंकि अभी तो सर्दी भी है तो बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है। और फिर इसको प्लांट में डाइल्यूट करके देना है। मैंने थोड़े से इसमें ऑनियन पील और मिलाए हैं, क्योंकि इसमें ऑनियन पील थोड़े कम थे तो मैंने और ले लिया है फ्रेंड्स। ओनियन में भी फ्रेंड्स बहुत अच्छी मात्रा में पोटेशियम, आयरन, मैग्नीशियम होता है। ग्रोथ और फूलों के लिए बहुत ही बेस्ट है। ऑनियन पील का तो आप अलग से भी fertilizer बना करके दे सकते हैं। तो ये देखिए, ये पाँच मिनट के लिए उबल चुके हैं। अब मैं इनको गैस को बंद करूँगी और ठंडा होने के लिए रख दूँगी और उसके बाद अपने plants में हम इसको यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, कहने का ये मतलब है कि जो भी किचन में आपकी वेस्ट निकलता है इस तरह का छिलके, फलों के, सब्जियों के, तो इनको वेस्ट समझ के मत फेंकिए। आप या तो एक एक गमला बड़ा लीजिए और उसमें आप इकट्ठे करते रहिए, आप खाद बना सकते हैं। ये देखिए, दो घंटे के बाद मैं बाहर लेके आई हूँ फ्रेंड्स इसको। ये देखिए तैयार है fertilizer के रूप में और इसमें इतने सारे न्यूट्रिशंस इस पानी में हैं फ्रेंड्स कि ये हमारे प्लांट के लिए बहुत ही best fertilizer है। और ये अगर आपके ये सीवीड का एक सब्सटीट्यूट भी कह सकते हैं इसको, क्योंकि ये इसमें सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं और जो सीवीड की कमी को पूरा करते हैं। तो अगर आपके पास सीवीड नहीं है, सीवीड fertilizer नहीं है, तो आप इसको अपने प्लांट में दीजिए, ये उसकी कमी को पूरा करेगा। हमारे प्लांट की ग्रोथ भी होगी, रूट्स भी मजबूत होंगी, पत्तियाँ भी होंगी, न्यू न्यू शूट्स भी आएंगी। तो कहने का मतलब है कि ये बहुत ही अच्छा fertilizer बन के तैयार हुआ है। ये मैंने छान लिया है और ये देखिए मेरा एक लीटर से ऊपर निकला है। तो जितना मेरा fertilizer है इतना ही मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। और ये जो बचा ये जो बचा है आप इसको सुखा कर रख सकते हैं या फिर अगर आपने खाद बना रहे हैं डिकम्पोस्ट करके तो उसमें भी डाल सकते हैं। तो ये मैंने इसमें लिया है फ्रेंड्स, जितना ये मेरा fertilizer है इतनी इतना ही मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। डाइल्यूट करना ज़रूरी होता है कोई भी fertilizer अगर आप बनाते हैं तो। तो ये देखिए मैंने इसमें किया है। आप चाहें तो इसमें फ्रेंड्स थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं अभी हल्दी नहीं डालूँगी क्योंकि ये मैंने बॉयल किया है तो इसमें कोई चांस नहीं है कि हमारे प्लांट में फंगस या कुछ लगेगा। तो तो ये देखिए, ये fertilizer तैयार है। अब मैं ये सारे plants में अपने दूंगी फ्रेंड्स। आप इसको सब प्लांट में दे सकते हैं, आउटडोर इंडोर सब में थोड़ा थोड़ा सा आप हर प्लांट में दे सकते हैं। बहुत ही best fertilizer है फ्रेंड्स ये देखिए, और इसमें सारे न्यूट्रिशंस हैं जैसा मैंने बताया। और अगर आपके पास और कोई छिलके हों तो वो भी ऐड कर सकते हैं। और ये मैं टाइम टाइम पर इस तरह का organic fertilizer ही यूज़ करती हूँ। आप भी organic fertilizer बना करके अपने प्लांट को दीजिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर अच्छी लगी है तो Like और Share ज़रूर कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए।